Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको ले लेकर आए हैं कुछ नई अपडेट्स। जी हाँ दोस्तों, आपकी जानकर बहुत खुश होगी क्योंकि आपको जी काफ़ी स्टूडेंट जो है हमारे जो फेल हुए हैं टेट टेस्ट में, वो ये निराश हो चुके थे कि अब जो है उस भर्ती से वो बाहर हो चुके हैं। तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से कि आप अभी तक जो है भर्ती के सिलेक्शन प्रोसेस से बाहर नहीं हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको अभी पूरा चांस है आपका भी सिलेक्शन होने का। तो जानेंगे क्या क्या स्टेप्स हैं, कैसे आपको ये पता चलेगा कि आपका सिलेक्शन हो रहा है या नहीं हो रहा है, सब कुछ बताते हैं हम इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पर आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। साथ ही दोस्तों आरपीएफ ट्रेड टेस्ट का जो भी एक्सपीरियंस वीडियो है हम वो अपने चैनल पे अपलोड करते हैं, और जब भी कोई नई सरकारी वैकेंसी आती है तो उसके फॉर्म के नोटिफिकेशन से लेके उसके फाइनल रिजल्ट तक हम टिल सारी इन्फॉर्मेशन जो है आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो मैं सबसे पहले ये बता दूँ आपको दोस्तों, आपको ट्रेड टेस्ट में जो है 40 मार्क्स का था टोटल और 60 मार्क्स का जो ऑलरेडी, यानी कि मैं अगर आपको स्टेप वाइज दिख के दिखाऊं तो फर्स्ट स्टेप क्या था आपका, 60 नंबर आपका था सिर्फ सीबीटी का। जी हाँ, तो हमारा फर्स्ट स्टेप था दोस्तों 60 नंबर जो था हमारा सीबीटी। नंबर दो स्टेप है हमारा ट्रेड टेस्ट जो हमारा 40 नंबर का, यानी कि जो अभी चल रहा है फ़िलहाल। तो आज मैं आपको बताता हूं दोस्तों किस प्रकार जो है सीबीटी में जितने भी स्टूडेंट्स पास हुए और उनका जो है फिर फिजिकल टेस्ट हुआ और उसके बाद जो है ट्रेड टेस्ट हुआ। तो जितने भी स्टूडेंट्स फेल हुए उनके लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और जितने स्टूडेंट्स अभी ट्रेड टेस्ट का एग्जाम देने जा रहे हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके माइंड जो सेट होता है, यानी कि आप जब पेपर देने जाते हैं और आपको उसके बारे में पता होता है पहले ही कि हाँ अगर हम फेल भी हो जाते हैं तो भी हमें कोई चिंता नहीं है, क्योंकि हम अभी भर्ती में हैं। तो जानते हैं हम अपना कॉन्फिडेंस कैसे बढ़ाएंगे और कैसे जितने हमारे स्टूडेंट्स जो फेल हुए, जो काफ़ी निराश चल रहे हैं, उनके लिए खुशखबरी मैं लेकर आया हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब सारे स्टेप्स को फॉलो करने के लिए। तो जिस प्रकार मैंने आपको बताया कि जो फाइनल मेरिट लिस्ट आपकी बनेगी, आपको पता होगा नोटिफिकेशन में आपने ऑलरेडी पढ़ा होगा। जी हाँ, मैं आपके लिए कोई नई जानकारी नहीं दे रहा हूँ, बस आपको जो है आपका ध्यान जो है नोटिफिकेशन की तरफ लेके जा रहा हूँ। तो वहाँ पर आपने देखा था कि वहाँ पे टोटल 100 नंबर का जो है आपका फाइनल मेरिट लिस्ट जारी होगी। अब उस फाइनल मेरिट लिस्ट में आपका देखिए सीबीटी वन में जो आपने एग्ज़ाम दिया तो काफ़ी स्टूडेंट्स का नंबर जो है 40 प्लस में आया, किसी का 45 आया, किसी का 35 आया, किसी का 30 आया, किसी का 28 नंबर आया। तो ये सारे नंबर्स आपको मिल चुके हैं एक राउट नंबर। आप फिर इसके बाद हुआ था आपका पीटी। जी हाँ दोस्तों, पीटी या पीएसटी आप जो भी कह सकते हैं। तो पीटी पीएसटी में आपको पता है यहाँ पे सिर्फ 800 मीटर का जो है आपका रनिंग हुआ था, 9 फीट जो है आपकी लॉन्ग जंप हुई थी, तीन फीट आपका जो है हाई जंप हुआ था और उसके बाद जो है आपका चेस्ट वगैरह मेजर किया गया था। यानी वहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ जो है क्लियर करना था, पीटी था वो, वहाँ पे आपको कोई मार्क्स नहीं दिया जा रहा था, बट वहाँ पे आपको पास होना ज़रूरी था, वो अनिवार्य था। लेकिन आपको ट्रेड टेस्ट में आपको साफ-साफ लिखा गया है कि आपको जो है ट्रेड टेस्ट में 40% मार्क्स लाना होगा पास होने के लिए। तो यहाँ पे सारे स्टूडेंट्स तो पास हो नहीं रहे, यानी कि उनके मार्क्स कितने हैं, 40% से कम होंगे, तभी उन्हें फेल किया जा रहा है। यानी कि जो बच्चे फेल हो रहे हैं वो 40% से कम ला रहे हैं, यानी कि thirty five percent, thirty nine point, thirty eight point, जो भी आपका नंबर हो, यानी कि आप 40% मार्क्स जो है इसका, यानी कि 14 से नंबर से 15 नंबर आप समझ लीजिए, तो 15 नंबर आप नहीं पा पा रहे हैं, यानी कि आपका नंबर जो है रहा है 14 पा रहे हैं आप, 13 पा रहे हैं या 12 पा रहे हैं, इस प्रकार का आपको एक नंबर दिया जा रहा है जो आपको नहीं बताया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि रूल्स के हिसाब से जो आरपीएफ ने अपना नोटिफिकेशन जारी किया है, भर्ती सेम रूल्स के हिसाब से होगी, यानी कि आपको भले ही बाहर कर दिया गया है फेल करके, लेकिन आपको मार्क्स जो है वहाँ पर दिया गया है वहाँ के फाइल पर। तो अब जब फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी तो मैं बता दूं आपको दोस्तों, तो फाइनल मेरिट लिस्ट में आपने अगर नंबर सीबीटी में आपका था 40 नंबर और फाइनल मेरिट लिस्ट में जो आपने ट्रेड टेस्ट में नंबर पाया लगभग 14 नंबर हम मान लेते हैं, चलो फेल हो गए आप, फिर भी आपके 14 नंबर है, तो यहाँ पे आपका हो गया मिला के 54 नंबर। तो यहाँ 54 नंबर तो आपका मिल चुका है। अब हम देखते हैं जो स्टूडेंट पास हुआ है, अगर उसका नंबर 30 नंबर अगर उसने जो है अपने सीबीटी में लाया और यहाँ पे उसने अगर 20 नंबर भी ला दे रहा है वो, तो यहाँ पे उसका नंबर हो जा रहा है 50 नंबर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका जो मार्क्स यानी फाइनल मेरिट लिस्ट जो बन रही है वहाँ पर आपका मार्क्स जो है पास हुए स्टूडेंट से ज़्यादा है। तो इस प्रकार यहाँ पे आपका सिलेक्शन तो 101% पक्का है, क्योंकि मेरिट लिस्ट में तो मार्क्स के हिसाब से मिलेंगे। ऐसा तो है नहीं कि आपने जितने भी ट्रेड में आपने पास किया सभी लोग को सेलेक्ट कर लिया जाए, बिल्कुल नहीं, क्योंकि आपका जो है सिलेक्शन का जो प्रोसेस है आरपीएफ वालों का, तो आरपीएफ वालों ने क्या कहा था कि भाई आपको सीबीटी में जो है मार्क्स लाना होगा, उसके बाद आपको ट्रेड टेस्ट में लाना होगा। हम इन दोनों को मिला के 100 नंबर का एक कट ऑफ जारी करेंगे और उस कट ऑफ में जिनका मार्क्स आता है वो जो है सिलेक्शन होंगे। तो यहाँ पर ये बात नहीं कही गई थी कि जो आप लोग सेलेक्ट जो स्टूडेंट्स हुआ है सीबीटी में और अगर वो ट्रेड टेस्ट में फेल हो जा रहा है तो उसे आप बाहर कर देंगे, बिल्कुल नहीं। यहाँ पे बात कही जा रही है कि आपको जो है फाइनल मेरिट लिस्ट में अपना स्थान पाना होगा, तो उसमें स्थान पाने के लिए आपको क्या है एक नंबर दिया जाएगा जो आपने सीबीटी में ऑलरेडी पा चुके हैं। अब आपको ट्रेड टेस्ट में फेल तो किया गया, लेकिन आपको जीरो तो जो नंबर दिया नहीं जाएगा, यानी कुछ ना कुछ आपको नंबर तो मिलना ही वाला है। आप 40% मार्क्स से कम है, लेकिन 40% मार्क्स से कम है तो कितना कम है, आप एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, तो इस हिसाब से आपको जो है नंबर के हिसाब से अगर देखा जा रहा है आपको छोटे मोटे मिस्टेक्स की वजह से आपको फेल किया गया तो आपको अच्छा खासा यानी कि चौदह से नंबर के आसपास आपको मिल जाएगा, तेरह, चौदह या बारह समझ लीजिए, इनमें से कोई भी एक नंबर आपको दे दिया जाएगा।
लेकिन आपका अगर सीबीटी में मार्क्स अच्छा है यानी स्कोर अच्छा है और सामने वाला जो पास हो रहा है स्टूडेंट यानी कि जिसका जो है सीबीटी ऑलरेडी काफ़ी कम नंबर है बट वो ट्रेड टेस्ट में काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस के साथ आया था, उसने अच्छा अनुभव किया या फिर इसमें कहते हैं लकी चार्म था उसका कि उसको जो है सेलेक्ट कर लिया गया, लेकिन यहाँ पे फाइनल मेरिट लिस्ट में उसको स्थान नहीं मिलेगा because of उसका जो कट ऑफ है वो बहुत कम है, क्योंकि सीबीटी के स्कोर और उसका ट्रेड टेस्ट का स्कोर मिलाने के बावजूद भी वो जो फेल हुआ स्टूडेंट है उससे कम है। तो यहाँ पे आपको दोस्तों जितने भी फेल हुए बच्चे हैं हमारे, उन सभी को मेरी तरफ से जो है एक अभी भी होप जारी है दोस्तों। आप अभी तक अपनी हाथ जो अपन आशा होती है जिसको कहते हैं हम, आप निराश मत होइए, अपनी आशा बनाए रखिए, आपको इस जॉब में अच्छा मुकाम मिलेगा। अगर आपके अच्छे मार्क्स हैं सीबीटी में तो आपको निराश होने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि फाइनल मेरिट लिस्ट जब बनेगी तो आप देखिएगा जो आंकड़े हैं वो बिल्कुल चेंज हुए हो चुके होंगे और आप जो है कुछ नया देखने को मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो में काफ़ी कुछ समझने को मिला होगा कि जो मैंने बताया है। बट अगर कुछ डाउट्स हैं, आपको कुछ पूछना होगा इस क्वेरी के बारे में, सर कि इसमें कुछ मिस्टेक्स हैं या फिर कुछ आप बताना चाहते हो, कुछ ऐड करना चाहते हो, तो आप वीडियो नीचे जाइए, कमेंट कीजिए, हम वहाँ पे हम आपका आंसर देंगे। तो मिलते हैं अपने दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई अपडेट के साथ। थैंक यू सो मच दोस्तों फॉर वॉचिंग this video.